सभी हरियानवी संस्कृट्टी प्रेमियों को राम राम आज पेश है राज किसंजी की आवाज में एक बहुत खीखों सूरत राचना लीजिये सुनिये इसी तरह दिन गुजुरते रहे इतना टोटा आगया सीट ताराचंद के कि घरमें खाने के लिए अनका दाना भी नहीं तीन दिन के भूखे प्यासे अपनी तब भूख न ओट ले पर जो छे साल का बच्चा था चंदर गुप वो विचारा भूखा भूख से तड़पता रहा जब तीन दिन होगे एक दिन सादू आया भीक मांगने के लिए तो वो ऐसा दिन था के उस दिन सादू को देने के लिए भी घरम में एक चुटकी आटेगी नहीं थी जबके वो सदावर्थ खुल लिया गरते जब सादू जा लिया सेट ताराचंद को उसकी सेठानी कहने लगी के महाराज सेट जी के हाँ दया होती के टोटा था इतना आगया इतना चट गया कि बस कुछ का आनी जाता आप एक काम करो आपका एक दोस्त है बहुत ही पगड़ी वदल यार हाफ़ड मामन सासेट उसके दोरे चले जाओ और उस दोरे दे दोसे रुपिये ओधार मांग लाओ करना सेटानी तन पता है किस पोजीशन मा पगड़ी वदल यार बढ़िये थे राज तो नियुक है कुस दोरे दे दोसे रुपिये मांग लाओ मैं भीख मांगूंगा उस दोर जाग सेटानी ता दयावती कहने लगी के महाराज मैं नहीं कहती है आप उस दोरे दे भीख मांग लाओ नियुबोलिया और कहना के चाओ है आग अपने लड़के चंदरगुफ्त ने खड़या करी नियुबोली नियुकरो इसने ले जाओ और आफड में मनसासी एक के दोसे रुपिये में चोरे नगयने धर्याओ अपना काम चला लेंगे और जब मोक का आओगा जब महारफाद् जब अपना लड़कें चोटवाले में और क्येकें लागी दयाओ ती से टानी में लाज चारा चुनते ही नियुबोली ओ चंदरगुफ्त एकलोता बेटा इसने गिर्वी धर्याओ मनसासे थे बसे हापड मैं उनके सुप्रद करियाओ चंदरगुफ्त एकलोता बेटा इसने गिर्वी धर्याओ मनसासे थे बसे हापड मैं उनके सुप्रद करियाओ संदरगुफ्त एकलोता बेटा इसने गिर्वी धर्याओ मनसासे थे बसे हापड मैं उनके सुप्रद करियाओ मन साथेट बसे आपड मैं उनके सुब्रत्य करे आओ लेकिन सेट ताराचंद नियू बोल्या के सेठाणी नियू कर आगरें सारा जगत के भीड पड़ी बणी बणी यार होया आगरें बिगड़ी का कोई नहीं होंता जै मैं इस लड़के न अपनेने लेक और मन साथेट दूरत चल्या गया और मन कई भी दीग बाद छोरे न गया दोशे रुपिये देदे देगे मारे वो वकत पड़ रहा है जब फिर भी नाट गया दोशे रुपिये देड़ में पर सेठाणी नहीं गोली सेठ जी वो नाट नहीं सकता के कहने लागी भला ओ ये दोशे रुपिये मांग लिये जाके जट पल्ले में डाल लेंगे दयावान सत पुरुष आदमी नावचनान टाल लेंगे सुबे स्याम तो पर पूत ने तिनोट में सेवा लेंगे अपने पूत की दाल समझ के तिरे पूत ने पाल लेंगे ओ रे ठेकाना इसा मिले नहीं ओ रे ठेकाना इसा मिले नहीं इसा ए दुनिया के मठेरियाओ मन सासे जे बसे आपड मैं उनके सुप्रत करे आओ मन सासे जे बसे आपड मैं उनके सुप्रत करे आओ मन सासे जे बसे आपड मैं उनके सुप्रत करे आओ जब शेट ताराचंद ने अपनी सेठाइनी की दयावती की यह बात सुनी तो आखों मैं रोज की आँसु आगे आँसु आने देखके दयावती ने लगी के महराज मर्द होकर आपके यह मासु और मन ने देखके ने जिसने पेट पाड़ के जा राख्या और मैं खोद नहीं कहन लागरी आगे इसना गयने दर्यादू सिर्फ यह की कहन लागी भला ओ यह पन में सरने पन में सरने दया करी थी एदिया पूते खेला आवने ने जन कितने कितने मैं रूम रहूंगी अश्कय पास बोलावने ने खोद मापापण पुरी जगत में तोटा जगर जलावने ने गेरवी रक्षत ले आपूंजी अपना काम चलावने ने तो शेर पे गार पले मैं लोट का अपने घर आओ मनसाशेट बसे हाफण में उनके सुप्रत करे आओ मनसाशेट बसे हाफण में उनके सुप्रत करे आओ मनसाशेट बसे हाफण में उनके सुप्रत करे आओ करने बोली शेट जी दोश्वर पील्याए पाच्छे एक चीजगा नेम करना पड़ेगा दोनुवाने तारा आचन्द बोल्याश ठाणी वो किस चीजगा किस चीजगा नेम बताया भला हुए नाम सही किर्शन सच्चे का दिल के बीच गोटा लेंगे आज तय पाच्छे दरमत जणका दोनुवान पयोठा लेंगे सेट से ठाणी तिरे पूतने गोड्यां बीच लोटा लेंगे नफार याते टोटा हचते पूतने फिर छोटा लेंगे लेके नाम सेरी किर्शन का लेके नाम सेरी किर्शन का गूट सबर की बर आओ मन साशी ठबसे आपड में उनके शुप्रत करे आओ मन साशी ठबसे आपड में उनके शुप्रत करे आओ मन साशी ठबसे आपड में उनके शुप्रत करे आओ हरने बोली महाराज यह जो धरम तजते हैं न उनका बहुत ही बुरा असर होता है धरम करना ही सबसे पुन्य की बात है और आखर में कवी ने इसके बारे की बता दिया भरा लखमी चंद के हैं वो यह लखमी चंद के हैं दरम करेते बोतां के बेड़ पार गए जो धरम छोड अधरम न करते हैं डूब बीच मजधार गए गज और ग्रहा लड़े जल भीतर जब गजारी नाम पोकार गए जोबर सुन्ड रया जल उपर पकड का यदर यो भार गए मेरे रोम रोम मैं बास करो और हर दे में हर आओ मन साशे बसे आपड में उनके सुप्रज करे आओ संदर गोप्त यक लोता देखता इसने गिर्मी धर आओ मन साशे बसे आपड में उनके सुप्रज करे आओ संदर गोप्त यक लोता देखता इसने गिर्मी धर आओ मन साशे बसे आपड में उनके सुप्रज करे आओ मन साशे बसे आपड में उनके सुप्रज करे आओ मुए्ट में इसने हुआ